Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, JIPMER में एमबीबीएस एडमिशन नीट स्कोर पर ही होता है, लेकिन जो JIPMER के बाकी कोर्सेज हैं जैसे बीएससी नर्सिंग हो गया, बीएससी हेल्थ अलाइड कोर्सेज हैं वो हो गए, उनके लिए JIPMER अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है। तो JIPMER ने इनके registration स्टार्ट कर दिए हैं और एग्जाम शेड्यूल भी दे दिया है। तो आइए देखते हैं क्या एग्जाम शेड्यूल है, इसका प्रोस्पेक्ट एक बार चेक कर लेते हैं, कितनी सीटें हैं इन कोर्सेज में, कितनी फीस है, इनके बारे में हम सब कुछ पता करेंगे इस वीडियो में। तो आप भी अगर JIPMER का बीएससी नर्सिंग और अलाइड हेल्थ साइंसेज कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, इनका एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले आपको JIPMER की website jipmer dot E D U dot in पर विजिट करना होगा। यहाँ पर go to JIPMER main site पर विजिट करना है, यहाँ एग्जाम सेक्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप एग्जाम सेक्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ नोटिफिकेशन में आपको बीएससी प्रोस्पेक्ट मिलेगा। इसमें इसके बाद में आप इसमें अप्लाई ऑनलाइन का भी ऑप्शन मिलेगा। तो हम इसका एक बार प्रोस्पेक्ट डाउनलोड करके देख लेते हैं। तो डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो इसका प्रोस्पेक्ट डाउनलोड हो जाता है। इसमें जो एंट्रेंस एग्जाम का डेट है वो 22 सितंबर 2020 है। इसके बाद में आगे हम इसकी क्लोजिंग डेट की बात करें, स्टार्टिंग डेट 11 अगस्त से शुरू हो गए थे इनके online registration और क्लोज हो जाएंगे ये 1 सितंबर 2020 शाम 5 बजे तक। इसके बाद आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे 12 सितंबर 2020 तक और 22 सितंबर 2020 तक ये एडमिट कार्ड अवेलेबल होंगे। एग्जामिनेशन डेट 22 सितंबर सिंगल शिफ्ट में है, 2 बजे से 3:30 बजे के बीच में है ये एग्जाम। इसके बाद में रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट 29 सितंबर 2020 तक आने की संभावना है। इसके बाद में कोर्सेज देखते हैं तो बीएससी नर्सिंग है, इसके अलावा 11 प्रकार के ये BSc allied health sciences course हैं। इनका नाम आप देख सकते हैं कौन कौन से ये कोर्सेज हैं इसमें। इसके बाद में कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो बीएससी नर्सिंग के लिए 4 साल का कोर्स है। बाकी का आप यहाँ कोर्स वाइज देख सकते हैं कौन से कोर्स का क्या ड्यूरेशन है। इसमें नंबर ऑफ सीट्स की बात करें हम तो टोटल बीएससी कोर्स के लिए इसमें 181 सीट्स हैं, बीएससी नर्सिंग के लिए 94 सीट्स हैं। इसके बाद जो BSc allied health sciences course है इनके लिए 87 सीट्स हैं, टोटल 181 सीट्स हैं। जो बीएससी नर्सिंग की 94 सीट्स हैं इसमें 9 सीट मेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, बाकी 85 परसेंट सॉरी 85 सीट्स फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व हैं। इसमें अभी एलिजिबिलिटी की बात करें इसमें तो आपका एज 17 इयर्स होना चाहिए 31 दिसंबर 2020 तक, यानी कि आपका जन्म 1/1/2004 या फिर इससे पहले हुआ होना चाहिए। इसमें अपर एज का कोई लिमिट नहीं है।
आप कितने भी साल के इसमें एग्जाम दे सकते हैं, मिनिमम एज का ही इसमें एज लिमिट है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें टेन प्लस टू पास होना चाहिए या अपेयरिंग होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बोटनी और जूलॉजी, साथ में इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए। इसमें जनरल कैटेगरी के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जो बोटनी और जूलॉजी है उसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए तीन सब्जेक्ट में, इन्हीं तीन सब्जेक्ट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। इसमें S C S T candidate के लिए इन्हीं तीनों सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और जो जनरल कैटेगरी के पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए इन एग्जाम में, टेन प्लस टू एग्जाम में। इसके बाद में इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यूआर और जो पुडुचेरी के यूआर हैं जिसे पीयूआर कहा जाता है, इसके बाद ईडब्ल्यूएस और पुडुचेरी ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट की जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी वो पंद्रह सौ रुपये लगेगी। इसमें ओबीसी और जो पी ओबीसी हैं उनका भी पंद्रह सौ रुपये है। एससी एसटी और पुडुचेरी एससी एसटी के कैंडिडेट हैं उनकी बारह सौ रुपये फीस है। इसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है पुडुचेरी के हैं या अदर स्टेट के हैं उनके लिए कोई किसी प्रकार की फीस नहीं है इसमें। इसके बारे में हम बात करें तो फोटो का इंस्ट्रक्शन आपका फोटो एक एक दो हज़ार बीस के बाद का होना चाहिए, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, फोटो पे नाम लिखा हो और डेट ऑफ टेकन होना चाहिए फोटो का। इसमें एंट्रेंस एग्जाम 22 सितंबर 2020 में पहले बता चुका हूँ, वन एंड हाफ आवर्स का ये एग्जाम होगा, सिंगल शिफ्ट में एग्जाम होगा। इसके बाद ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, इसमें कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और जो क्वेश्चन आएंगे इसमें फिजिक्स के 20 क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री के 20 क्वेश्चन आएंगे, बायोलॉजी के 40 क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के 10 आएंगे और लॉजिकल के 10 क्वेश्चन आएंगे। टोटल 100 क्वेश्चन का ये पेपर होगा और ये पूरा ही इंग्लिश में होगा, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा ये। इसके बाद में हम बात करें कि इसका जो मॉक टेस्ट है वो JIPMER की वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप वहां से मॉक टेस्ट दे सकते हैं। इसके एग्जाम सेंटर की बात करें तो बेंगलुरु, चेन्नई, कोयम्बटूर, एर्नाकुलम, हैदराबाद, कानपुर, कोलकाता, कोलाम, कोयटम, इसके बाद कोझिकोडे, मदुराई, मुंबई, न्यू दिल्ली, पुडुचेरी, सलेम, तिरुवनंतपुरम, त्रिशूर, तिरुचिरापल्ली और त्रिवेनवल्ली, इसके बाद वेल्यूर और विजयवाड़ा, ये सारे एग्जाम सेंटर हैं इसके। आपको एप्लीकेशन फॉर्म में तीन एग्जाम सेंटर फिल करने हैं। इसमें पहले आओ पहले पाओ का सिस्टम है, यानी कि एग्जाम सेंटर खाली होने पर आपको फर्स्ट चॉइस का ही एग्जाम सेंटर मिलेगा।
एडमिट कार्ड आपका 22 सितंबर 2020 को 10 बजे से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है इसकी वेबसाइट से। एडमिट कार्ड के साथ आपको एग्जाम हॉल में आईडी प्रूफ भी लेके जाना है, जो आधार हो सकता है, ई आधार हो सकता है, पासपोर्ट, वोटर आईडी, बारहवीं का एडमिट कार्ड फोटोग्राफ के साथ, या फिर बैंक पासबुक विथ फोटोग्राफ, या फिर गवर्नमेंट की अन्य कोई आईडी भी हो सकती है इसके आईडी प्रूफ के लिए। अब बात करें हम इसमें नेगेटिव मार्किंग की, तो इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आपको एक करेक्ट आंसर का एक मार्क्स मिलेगा, यानी कि इसमें 100 क्वेश्चन आएंगे तो ये पेपर 100 मार्क्स का होगा। अब बात करें इसमें मेरिट लिस्ट की, तो मेरिट लिस्ट में परसेंटाइल सिस्टम में तैयार की जाएगी। इसमें यूआर कैटेगरी के लिए 50 परसेंटाइल होना चाहिए, यूआर पीडब्ल्यूडी के लिए 45 और एससी एसटी ओबीसी पीडब्ल्यूबीडी और ओबीसी पीडब्ल्यूडी के लिए 40 परसेंटाइल होना चाहिए। इसमें इसमें आगे लिखा है कि आप कैटेगरी ध्यान से भरना है आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय। अगर आपने एक बार कैटेगरी फिल कर दिया तो वो चेंज नहीं होगी, उसके लिए आपको फ्रेश एप्लीकेशन के साथ में फीस डिपॉजिट करके नया फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। अब अगर आप कैटेगरी चेंज करना चाहते हैं तो आप कैटेगरी को बनाना है आपने। ये इसमें परसेंटाइल का कैलकुलेशन स्कोर किस प्रकार से तैयार किया जाता है वो है इसमें। एक बार नज़र हम इसके इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स पर देखते हैं, डालते हैं, तो इसमें mode of examination computer based यानी सीबीटी ऑनलाइन एग्जाम है। एग्जाम का duration one one and half hours का है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन 22 सितंबर का है और सिंगल शिफ्ट में होगा। दो बजे से साढ़े तीन बजे तक के बीच एग्जाम होगा। इसमें एग्जाम सेंटर 21 सिटीज हैं। Language of paper only English होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन का पेपर होगा, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, 100 मार्क्स का पेपर होगा इसमें। इसके बाद physics 20, chemistry 20, biology 40, English 10 और लॉजिकल 10, ये सारे इसमें क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद में इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपने पूरा पेपर करके आना है। इसके बाद में परसेंटाइल सिस्टम से इसकी मेरिट डाली जाएगी और इसमें जो टाई अप सिस्टम है जिसके marks biology, chemistry, physics, English इस प्रकार से इसमें टाई अप है, मतलब कि मेरिट तैयार की जाएगी जिसके सेम मार्क्स आते हैं इसमें।
फीस स्ट्रक्चर की एक बार हम बात करें तो बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए एडमिशन फीस 2500 रुपीज़ है, एकेडमिक फीस 1200 रुपीज़ है, JIPMER स्टूडेंट एसोसिएशन फीस है वो एक हज़ार रुपये है, लर्निंग रिसोर्सेज चार हज़ार है। इसके बाद ट्रांसक्रिप्ट फीस ढाई सौ रुपये है, आइडेंटिटी कार्ड की फीस डेढ़ सौ रुपये। टोटल बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए फीस इसकी नौ हज़ार एक सौ साठ रुपये सालाना है, जो सबसे कम फीस है। इसके बाद में BSc allied health sciences course के फीस की बात करें हम तो इसमें एडमिशन फीस पच्चीस सौ रुपये है, एकेडमिक फीस बारह सौ रुपये है, JIPMER स्टूडेंट एसोसिएशन फीस है वो पर एनम एक हज़ार रुपये है, लर्निंग रिसोर्सेज फीस है वो तीन हज़ार रुपये है, कोर्स फंड एकेडमिक फीस है वो साठ रुपये और आई कार्ड की फीस है डेढ़ सौ रुपये। इस प्रकार के सात हज़ार नौ सौ दस रुपये इसकी सालाना फीस है। अब हम इसकी हॉस्टल चार्जेज की बात करें तो इसमें इस्टेब्लिशमेंट चार्जेज छः हज़ार रुपये है। इसके बाद हॉस्टल कासन डिपॉजिट होगा वो एक टाइम होगा पाँच हज़ार रुपये और हॉस्टल मेस डिपॉजिट ये भी एक टाइम है तीन हज़ार रुपये है। और इस प्रकार से फोर्टीन थाउजेंड इसकी हॉस्टल की फीस है इसमें। इसके बाद में इसके लिए अप्लाई कैसे करना है तो अप्लाई करने के लिए आपको आपको मेन वेबसाइट पर जाने के बाद भी अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आप एग्जाम सेक्शन में जाने के बाद थ्री नंबर पर नोटिफिकेशन में अप्लाई ऑनलाइन पर आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अपनी डिटेल फिल करके आपने अप्लाई करना है। ये अप्लाई कैसे करना है इसका ये पिछली साल का मैं वीडियो बना चुका हूँ, पिछली साल का, और इसका प्रोसेस सेम ही है, आप वो वीडियो देख के अप्लाई कर सकते हैं इसमें। बाकी इसका अप्लाई करने का तरीका सिंपल ही है, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल ऐसा है नहीं कि आपको कोई इसके अप्लाई के लिए कोई प्रॉब्लम आने वाली है। तो दोस्तों ये जानकारी थी JIPMER के बीएससी कोर्सेज के बारे में। अगर आप भी इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम 22 सितंबर की है, तो जैसे ही इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।